Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ नारियल का लड्डू। तो बहुत ही इजी एंड सिंपल वे में आज हम इसे बनाने वाले हैं। तो आप वीडियो को एंड तक वॉच करिए और किसी भी ओकेज़न पे आप इसे घर पे तैयार कर सकते हैं झटपट, बहुत ज़्यादा देर भी नहीं लगता इसे बनने में। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई तो एक लाइक करिएगा, मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाना स्टार्ट करते हैं नारियल का लड्डू। तो यहाँ मैंने कढ़ाई को गर्म किया है और कढ़ाई को गर्म करने के बाद हम क्या करेंगे, टू एंड हाफ मतलब ढाई सौ ग्राम दूध ऐड करेंगे हम, ठीक है। दूध को ऐड करने के बाद दूध को थोड़ा गुनगुना होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर, जो नारियल का बुरा होता है ना, नारियल का पाउडर, इसे हम 200 ग्राम यूज़ करेंगे। तो ये मैंने इसमें ऐड कर दिया हल्का सा दूध गुनगुना होने के बाद। तो ये देखिए, दूध आप कोई भी दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, पैकेट वाला हो, गाय का हो या किसी जो डब्बे वाली हो, कुछ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस तरह से डालने के बाद इसको कंटिन्यूसली इस तरह से हमें चलाते रहना है, रोटेट करते रहना है, ताकि ये नीचे से सतह पकड़े नहीं। और बिल्कुल इसे मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है।
तो आप इस तरीके से इसे घुमाते रहें चम्मच के सहारे से। और आपको बिल्कुल इसे मैंने पहले भी बोला है, मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएं। ऐसा नहीं कि जल्दी पकाने के चक्कर में आप इसे फ्लेम को हाई करके और आप पका दें तो आपका नारियल का लड्डू जो है वो अच्छा नहीं बनेगा और टेस्टी भी नहीं बनेगा। तो आप देखिए ये दूध सूखना स्टार्ट हो चुका है इसमें। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम एक छोटा कटोरी मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। तो ये चम्मच से चार बड़े चम्मच है मिल्क पाउडर, इसको हम ऐड करेंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे। मिल्क पाउडर ऐड करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। तो और अगर आपके पास मिल्क पाउडर अवेलेबल ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसके बाद हम ऐड करेंगे कुटी हुई इलायची। आपको इलायची नहीं पसंद हो तो आप उसको भी स्किप कर सकते हैं। और आप मिल्क पाउडर के जगह पे अगर आपके पास मिल्क पाउडर ना अवेलेबल हो तो उसकी जगह पे आप एक छोटा चम्मच इसमें सूजी ऐड कर दीजिए। एक से दो छोटा चम्मच सूजी ऐड कर दीजिए, उससे भी बाइंडिंग बहुत अच्छी बनेगी और उससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए ये सूख चुका है। अब दूध भी और मिल्क पाउडर भी अच्छी तरह से भून चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगे और ये भी गर्म है तो इसे हम ठंडा करने तक इसका वेट करेंगे। तो इस तरह से हम इसे फैला देते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए।
तो अब ये ठंडा हो चुका है और यहाँ मैंने लिया है पाउडर शुगर। तो चीनी को आप जानते हैं सब लोग कि पीस कर इसे रेडी कर लेते हैं घर में ही, या तो फिर आप मार्केट से लाते हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और धीरे धीरे करके आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग जितना मीठा खाते हो उस अकॉर्डिंग आप पाउडर शुगर ऐड करें और अच्छी तरह से मिक्स कर लें। तो थोड़ा सा ये बचा हुआ था वो भी लग जाएगा शायद, तो मैं धीरे धीरे इसमें ऐड कर रही हूँ। तो इस तरीके से आप ऐड करिए और अगर आप ज़्यादा चीनी पसंद करते हो तो सारा ऐड कर दीजिए। तो यहाँ मिक्स करके मैंने रेडी कर लिया है। यहाँ पे लिया थोड़ा सा घी और ये नारियल का बूरा है वो थोड़ा सा ले लिया है। तो घी को स्प्रेड करेंगे हाथों पे और इस तरह से नारियल की लड्डू हम तैयार करेंगे। तो ये देखिए मैं लड्डू बना रही हूँ यहाँ पर। इसके बाद आप उससे नारियल के बूरे में कोटिंग कर लें इस तरीके से। तो आप चाहे तो दूसरी तरह की शेप भी दे सकते हैं, इसको बर्फ़ी शेप में भी आप बना सकते हैं, या आप जो शेप आपको पसंद हो उस शेप में आप इसे बना सकते हैं। तो ये देखिए वन बाय वन करके मैं इसे सब रेड सारे लड्डुओं को रेडी कर लूँगी। और आपको लड्डू को रेडी करने के बाद आपको बस इस तरह से कोटिंग कर लेना है। और ये लड्डू बनकर लगभग रेडी हो चुका है। ये लास्ट लड्डू है हमारा। तो इस तरीके से मैं इसमें कोटिंग कर ले रही हूँ। उसके बाद आप अपने मनपसंद तरीके से आप इसे डेकोरेट कर सकते हैं। चेरी से हो गया, किशमिश से हो गया, काजू से हो गया, तो आप इसे इस तरह से डेकोरेट करके सर्व करें। तो होप अब वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो। मैं फिर एक नई वीडियो के साथ आऊँगी। तब तक के लिए bye bye, take care and thanks for watching.